वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण आज देश का अंतरिम बजट पेश करेंगी। लोकसभा चुनाव से पहले बजट के जरिए सभी वर्गों को खुश करने का मोदी सरकार के पास ये आखिरी मौका है। उम्मीद की जा रही है कि बजट में टैक्स पेयर्स, किसानों, सरकारी कर्मचारियों को लुभाने के लिए लोक लुभावन ऐलान किए जाएंगे। साथ ही विकास की रफ्तार को गति देने, साथ ही आधारभूत ढांचे की मजबूती के लिए कैपिटल एक्सपेंडिचर के लिए सरकार ज्यादा पैसे का प्रावधान करेगी। सरकार की नजर सैलरीड क्लास से लेकर किसानों, महिलाओं सभी पर है। सैलरीड क्लास और महिलाएं बीते एक साल से महंगाई से परेशान हैं। ऐसे में ये उम्मीद की जा रही है कि निर्मला सीतारमण महंगाई से राहत देने के लिए टैक्स के मोर्चे पर टैक्स पेयर्स को बड़ी राहत दे सकती हैं। अंतरिम बजट में स्टैंडर्ड डिडक्शन की लिमिट को मौजूदा पचास हजार रुपए से बढ़ाकर पचहत्तर हजार रुपए किया जा सकता है। साथ ही नए टैक्स रिजीम के तहत फिलहाल सात लाख रुपए तक की आय पर इनकम टैक्स नहीं देना होता है। इस लिमिट को बढ़ाकर साढ़े सात लाख रुपए किया जा सकता है। इधर इलाज पर बढ़ते खर्च और मेडिकल इंश्योरेंस के महंगे होने के बाद मेडिक्लेम प्रीमियम के भुगतान पर टैक्स छूट क्लेम करने के लिए डिडक्शन की लिमिट को भी बढ़ाया जा सकता है। 2022 तक मोदी सरकार ने किसानों की आय दोगुना करने का वादा किया था, जो अब तक अधूरा है। ऐसे में किसानों को राहत देने के लिए सरकार पीएम किसान योजना के तहत छह हजार रुपए सालाना दिए जाने वाली रकम को भी बढ़ा सकती है। तो आज अंतरिम बजट पेश करेंगी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण। उसमें भी माना जा रहा है कई बड़े ऐलान हो सकते हैं, क्योंकि अंतरिम बजट है तो ऐसे में माना जा रहा है कि ये लोक लुभावन होगा, हर वर्ग को, हर क्लास को साधने की कोशिश इस बजट में की जाएगी। अंतरिम बजट में स्टैंडर्ड डिडक्शन की लिमिट को मौजूदा पचास हजार रुपए से बढ़ाकर पचहत्तर हजार रुपए किया जा सकता है। साथ ही नए टैक्स रिजीम के तहत फिलहाल सात लाख रुपए तक की आय पर इनकम टैक्स नहीं देना होता है। इस लिमिट को बढ़ाकर साढ़े सात लाख रुपए किया जा सकता है। इधर इलाज पर बढ़ते खर्च और मेडिकल इंश्योरेंस के महंगे होने के बाद मेडिक्लेम प्रीमियम के भुगतान पर टैक्स छूट क्लेम करने के लिए डिडक्शन की लिमिट को भी बढ़ाया जा सकता है। 2022 तक मोदी सरकार ने किसानों की आय दोगुना करने का वादा किया था, जो अब तक अधूरा है। ऐसे में किसानों को राहत देने के लिए सरकार पीएम किसान योजना के तहत छह हजार रुपए सालाना दिए जाने वाली रकम को भी बढ़ा सकती है। तो आज अंतरिम बजट पेश करेंगी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण। उसमें भी माना जा रहा है कई बड़े ऐलान हो सकते हैं, क्योंकि अंतरिम बजट है तो ऐसे में माना जा रहा है कि ये लोक लुभावन होगा, हर वर्ग को, हर क्लास को साधने की कोशिश इस बजट में की जाएगी।